दिल्ली ये दो लॉंडे जब मिलते हैं, तो इंटर्व्यू नहीं होता, मिशन होता है, बवाल होता है, तो मिशन पर जाने के लिए रेडी हैं, बिल्कुल, बिल्कुल तयार हैं, बिल्कुल, आप तयार हैं, मैं तो तयार हूँ, बंदू का आपको चाहिए, इस बंदू की ज बिजनेस अभी कर रहे हैं उसमे तो आपको अलग-अलग रूप डालने होते हैं, आप टो बे नाम, तो कभी लोग्स अडवांटेज होते हैं, कभी लोग्स डिसद्वांटेज होते हैं, बट चालाकी और और पैशन का खेले है, अच्छा मैने जब नाम सुना फिल्म का मिशन मजनू, मेरे दिमाग में इमेज कुछ और थी, अच्छा, कुछ आप आश्की करोगे, कुछ लॉंडियावाजी करोगे, ये करोगे, और टीजर देखा तो इस एंटारले डिफरेंट, तो मिशन मजनू नाम क्यों हैं फिर, ये मजनू देखो हर काम में पैशन की ज़रूरत अगर आप पैशनेट नहीं हो किसी भी काम को लेकर, तो आप उसको अच्छा नहीं कर पाएगे, तो ये जो किरदार है, ये हिंदुस्तान को लेकर बहुत पैशनेट है, ये जो हमारे बे नाम सैनिक है, पूरी दुनिया में जो हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं बॉर्डर के उस पार, उस पैशन को लेकर इसको देश का मजनु कहा है हमने, और इसको जो बाकी किरदार इसको इसे डील करते हैं, वो बोलते हैं कि अबे मजनु, तेरा कोडनेम, मिशन का कोडनेम मजनु है, वो लोग इससे भी मजनु बलाते हैं, वो जानते हैं कि कितना पैशनेट है, थोड़ा पागिल भी है, कुछ जादा ही dedicated है देश को लेकर, तो देश का मजनू, mission मजनू अच्छा तो ये वाला मजनू देश से इश्क करता है बिलकुट, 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 देश प्यार लड़की वाला इश्क नहीं, लड़की वाला इश्क नहीं क्या वो जैनून है, क्या वो देश जीतेगा या उसका ये परसनल प्यार जीतेगा तो ये बहुत सारे सवाल उठते हैं बिच्च में अच्छा, शेर्शा जब आपने की जिए, तो अनो टी टी, उस वक्त क्या हुआ था I was not well, I got the screener for शेर्शा कि भाई ये फिल्म देख नहीं, इसका रिव्यू करना है अगले दिन 10 बजे तक दिर्वादर एंबार्गो हम लोगों को allowed नहीं होता फिल्म देख लो, रिव्यू अपना लिख लो जो भी करना है पर 10 बजे आप डालोगे तो I saw the film and I got very emotional I am crying and mixed emotions थे बड़े तो मुझे ना समझ में नहीं आया कि फिल्म इतनी अच्छी है या मैं बिमार हूँ और देवस नो अधर रिव्यू तो लुक आफ्टर की आप चलो किसी से तो I did a review, a very good review और फिर 10 बजे वो जाना था तो हमने बेज दिया तो मैं बड़ा डर रहा था कि यार कहीं मेरी बिमारी में तो मुझे पिक्चर इतनी अच्छी नहीं लग गए भैक तो नहीं गया आप तो नहीं गया but then it turned out to be your beautiful film and उसके लिए तो जितना आपको प्रेज किया जाए I think कम है ये तो कोई question नहीं था, this is just a fan of resolution जब भी आपसे मिलूँगा न तो ये किसा जरूर सुनो क्या बात है नहीं चला तो आपका बुखार नहीं था आपकी जनुएन भावनाए थी तो फिर मुझा नहीं मैं ठीक हो गया हूं उसके बाद मैं ठीक भी हो गया अच्छा एक बहुत है OTT, Cinema आपको कही न कही शेर्षाह से यू प्रूब कि इस नहीं था कॉटेटर वाला जो वक्त बदल गया है पहले हमारे मुबाइल फोन जालग होते थे अब स्मार्ट फोन जागे है उसमे आप इतना कॉंटेन देख सते हैं कहीं भी बैठका पहार में बैठे हैं, जिम में बैठे हैं, घर में बैठे हैं तो आइधिक उस टाइम के साथ जो जिस तरह से ओडियंस भी कॉंटेंट को देती है अब्सॉब करती है वो डेफिनिटी बदल गया है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सिनिमाज कहीं भी आगे जाके नहीं होंगे डेफिनिटली मैं वो अक्टर हूँ जो सिनिमा में लॉंच हुआ हूँ हिंदी विच्रे करते हैं पर आइधिक अभी पैरलली एक्जिस्स करने की जगे है अभी अभी हम इसी साल रिकावर करे हैं कोविट से भी बिजनस तकरीबन वापस आया है कुछ महीनों पहले बड़ ऑडियन्स की चॉइस जरूर दर्ली मैं कहना चाहूंगा वो अब एक सिनिमा एक्सपिरिंस चाहते हैं उनका टेस्ट थोड़ा बदल गया है तो I think हर एक अक्टर, हर एक डिरेक्टर, हर एक टीम चाहती है कि उनकी पिच्चर मैक्सम लोगों की तरफ जाए और जब आप नेट्फिक्स यसे प्लाटफॉर्म पे आते हैं तो आपको पता है कि जो उनकी रीच है या हिंदुस्तान में हो आपको जो आईबॉल्स मिल सकते है वो शायद आपको इस दोर में थेटर में ना मिले तो I think वो एक लालच है कि हर एक अक्टर चाहता है, हर एक डिरेक्टर चाहता है कि हमारी पिच्चर बहुत सारे लोग देखे तो definitely I think को एक्जिस्स करने की ज़रूरत है और हम बहुत excited है मेरा पहला association है Netflix के साथ और जिस तरह से हम teaser launch कर रहे हैं इंडिया एक अमेजिक मैंध्या को करें गेट का एक अमेजिग बैंकड्रॉप है मैं दिली से खुद हूँ आज विजै दिवस है तो I think एक हमारी ideology एक तो फ्रत प्रो्सस है मैच कर रहा है Netflix के साथ, हम बहुत excited है, वो बहुत excited है, तो I think it's a win-win situation for both, and अभी audience के उपर है, अच्छा, फिल्म का नम मिशन मजनु है, but when you started, आपका मिशन क्या था, कि एक्टर मनुँगा, पड़ाई लिखाई में तो आप, जंदे नहीं गाड़े, मतलब खराभी थे थोड़े से, So, your father wanted you to be an engineer? No, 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 my father was in the merchant navy, and my grandfather is from the army, और हमारे time पर ऐसी कोई ऐसी पाबंदी नहीं थी, कि ये करना है, वो करना है, हम लोग थोड़े lost, at least मैं कहूंगा, I was a little lost in that time, कि क्या करें, अच्छा, नौर में कि MBA कर लो, और फिर एक corporate job गुड़ो, तो शायद मैं वो करता, और मेरा mission बदलता रहा, हर साल में, and I think इतिफाक की भी बात है कि audition करने के मौके मिले दिल्ली में, वहाँ से select हुए, पर एक बाद जब बंबई पहुंच गया तो फिर तो mission movies ही था, और mission acting ही था, और उसको कम से कम आस करने में मैं को 6 साल लग गए, जब मैंने पिन पहली पिच्छर शुरू करी, मैं 21 में आया था बंबई पर, यह सही है कि production house में ही सोते थे आप, उसके office में सोते थे, शुरू में, विल्कुल, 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 जब मैं बुला था, मैं शुरूआत में आया था, तो उन्होंने तो बुला लिया है, कोई भी लड़के आ रहे हैं जुबी से, तो फिर जब उन्होंने, मैंने कुछ, अरेंज नहीं किया था रहने के लिए, तो उन्होंने का हम अरेंज करेंगे, हम अरेंज करेंगे, अब उनके वहाँ पर कुछ communication gap हुआ, तो कहते है यार यह है, एक गोरे गाउं में, एक उनका office है, जो वहाँ पर एक editing room है, तो मैंने क सब्सक्राइब है, तो पहला experience मेरा बंबई के साथ काफी उठ पटांका था, और मैं कहूंगा, एक साल लग गया adjust करने में, और फिर जब आप एक बार commit कर देते हैं, तो चाहे वो तीन लोगों के साथ room share कर रहे हैं, चाहे वो घर shift कर रहे हैं, चाहे वो rental houses देख रहे हैं, तो बहुत कुछ experience करा है, बंबई ने, इस acting के mission पर, अज़ी ये सही है कि आटो में आपको एक दोस्त ने बताया था, AD कुछ होता है, फिर आपको पता चला की, तो मैंने आपके एक biography बनाई थी, अरे वाँ, तो ये जैसी जब हम जिस entry की बात कर रहे थे, बंबई में मैं ज जब गया, तो उसके तकरीबन डेड़ साल के बात की बात है, क्योंकि जो पिचर के लिए में आया था, उसकी हमने कम से कम 8-10 महिना training करी और पता चले कि यार वो जो डिरेक्टर साब थे, वो नहीं बना रहे हैं, हम नाम नहीं लेके हैं, तो अभी भी कह रहे हैं कि नहीं ब वो घर छोड़ दिया, उनका जो भी उनका अकॉमडेशन थी, फिर दोस के साथ शेयर कर रहे हैं, दोरे दोस्तियाद बहुत प्यारे थे, उन्होंने जगे दी अपने घर में, 1BHK में दो लोग शेयर कर रहे हैं, तो फिर जब मैं एक आटो रिक्षा में हम लोग जा रहे तो मैंने का यह क्या होता है, तो because I was very intrigued किया, आपको किसी और आक्टर का प्रोसेस में पता चलता है, और वो कितना interesting और कितना beneficial हो सकता है, तो उसने बताया, कि assistant directors होते हैं, जो director की मदद करते हैं, बहुत काम करना पड़ता है, कभी तो आप scene दे रहे हो, कभी आप साफ कर रह कभी background organize कर रहे हो तो मैंने कपड तू सेट पे जाता है तो वहां से मैंने उसको भी नहीं बोला था तो मेरे को distinctly याद है कि कुछ मेरे अंदर घंटी बजी कि अगर कुछ सीखना है लाइप में अगर आक्टिंग का काम तो नहीं मिल रहा है तो पीछे से ही सीखें कम से कम एक सेट पर जाने का मौका मिलता है आप इतने desperate होते हो इस कैमरा के पास होने के लिए और वो कीड़ा वहां से शुरू हुआ और फिर तोड़ा mission chain हो गया कि mission assisting mission assisting कि बोलुगा रहे hero बनना है तो बोलेंगे वह चल करें hero बनने तो काम कोई काम देंगी रहा है तो पर फिर इस ओड़ शो की जब कोई भी बंबई आता है किसी भी फिल्ड में आप singing लेलो acting लेलो dancing लेलो बहुत competition है और शुरूआत से आपको लगता है कि यह इतनी बड़ी भीड में है कैसा काम चलेगा अपना पर वह है जो dedicated है वही फिर आगे बढ़ता है कमिंग बैक टू मिशन मजनू को नेटलिक्स वाले काट ना देंगी अरे प्रस जारा है इधर उदर की कुछ रहा है सिदार के बारे में हमारी फिल्म की बात नहीं कर रहा है इस फिल्म में कुछ रहा tough मतलब क्योंकि जो हमने अभी तक teaser देखा टीजर में तो you're at ease की तो कुछ रहा ऐसा की जो लगा हो कि यह वाला करने में थोड़ा मुश्किल आई थी यह ऐसे बहुत किस है मैं बहुत excited हूँ उस picture के character को लेकर because पहली बार जो pretend layers है क्योंकि मेरा जो किरदार है वो एक जासूस का है जो हिंदुस्तानी जासूस है पर वो पाकिस्तान में है तो जब obviously वो अपनी real identity नहीं बताएगा वहाँ पे तो मैं एक tailor play कर रहा हूँ वहाँ रावल पिंडी में और कि वो कैसे और वो tailor भी क्यों चुना उसने उसका बहुत interesting मतलब एक reason है उसका कि उसको tailor क्यों बनना था एक दुकान में क्यों जाना है वहाँ से उसको कोई information मिलती है it's all connected तो उसके साथ आपकी भाशा change होती है आपकी body language change होती है आपकी look change होती है और हर scene में वो अलग-अलग तरीके से information निकालता है तो मुझे को बहुत अलग सुर करने को मिले which was equally challenging एक भाशा को लेकर जो उस जमाने की पंजाबी उर्दू थी और थोड़ा body language को लेकर क्योंकि यार एकदम से आपको tailor दिखाना है फिर वो अपने असली रूप दिखाता है किसी scene में फिर वो tailor बनता है research कैसे होता है उसका दिवाग कैसे चलता है जब जासूस प्ले करते हैं I think interesting इसली होता है because मैं आपके साथ ऐसे भी बैठा हूं पर मेरी real identity नहीं है और audience को बता है कि नाटक कर रहा है तो वो automatically interesting हो जाता है कि वो कैसे information निकालेगा वो scene कैसे होगा तो I think ऐसे काफी challenging scenes दे theater से अलग experience advantage क्या होता है कि you just look at the content for as it is और वो engaging ही होगा तभी लोग उसको पूरा complete करते हो ना तो आप pause कर देंगे आप आप सारे options अब तो 15 second वाला forward देंगे तो नहीं नहीं features आ रहे हैं बॉलिवर्ड में किसकी करना चाहेंगे करेंगे तो नहीं करना चाहेंगे अरे हमारे आसपास इतने जासूस हैं जो pap culture शुरू है वो जासूस से कम नहीं है मैं तो उनसे tip लेना चाहूंगा कि भाई कहां से आपको पता चलता है कि हम कब enter करने वाले हैं कब exit करने वाले हैं especially जब आपकी गाड़ी हैं उनको गाड़ीों का number ही पता है हाँ सब पता होता है तो बत मतलब वो सबसे बड़े जासूस रहने हैं पर हमें किस पर जासूसी करने हो कि हम तो चाहेंगे कि हमारी जासूसी कम हो उससे break मिले है आपकी तो कम हो आपको अगर कुछ करना हो मैं लीजे करन जो आ रहे हैं कोई भी है कुछ जानना चाहेंगे उनके बारे में ने ने उनके बार मैं जासूस करने की जुरूत नहीं है, उनकी सारी सब की लाई सोचल मीडिया पर आजकर मैं तो एकी चीज, जब मैं हाली मेरे, I'm very fond of animals, मेरे जब pet dog था तो मैं वो सोचता था, जब मैं घर पे नहीं हो तो वो क्या करता है तो अगर मैं उस पे जासूसी कर पाऊं कि मेरा pet animal, घर पे क्या करता है भई, उसका दिन कैसे जा रहा है, जासूसी अच्छा, नाम इसका इस तरह का है, Mission Majnu, मजनू तो आशिक होते हैं, तो सिधार्त मलुतरा ये लाइफ में मजनू टाइप है, या थे पहले अरे, बहुत अरे, बिल्कुर, obviously, हर किसी के लाइफ में आशिकी और मजनूगीरी हुई है, दिल्ली के लॉंडे है, दिल्ली में बगत सिंग में कितना कुछ, I think बगत सिंग में मैंने कॉलेज में और कुछ नहीं चिका है सबाए ड्राइविंग के अज़ा कभी ऐसा हुआ था कि जैसे वो हम मैहुना में देखते हैं, जब सुष्मिता सेन आती हैं, शारुक खान को दिल में घंटी बचती है, तो इस तरह ऐसे कभी कुछ हुआ लाइए हमारे हमारे कॉलेज में शुष्मिता माम जैसी कोई ऐसी टीचर नहीं आई, बगत सिंग के आप फाइकल्टी देख लेते हैं तो फिर आपे लगता कि हम थोड़ा क्लास से भारी रहे थे, यह बोलना नहीं चाहिए मतलब चलो, आगर मैं आप अई वैसे नॉमल, कभी भी इस तरह का मुवमें आए ऐसे धार्थ की लाइफ में की वही कॉलेज में देखा ऐसा सुष्मिता सेन और शारुक खान वाला मुझा वाला कॉलेज में इसकूल में कभी भी ने एसा कोई ऐसी घंटिया तो नहीं बजी आप डेफिनिटली अपने दिन रहे हैं आप रोमांसिंग इन देली एंग कॉलेज लाइफ इंग बाद इंटेग्रिल पार अटा जब नहीं लोगों से मिलते हैं और ड्राइविं भी इसी जुनून से सीकरी तब था मिशन ड्राइविं किया और पीकन इफ यू किन राइव आपको या अपको कुछ भी करना अच्छे कपड़े पहनना तो इकमोटिवेशना जाती है तो तो फिर दिन यू किन लाइज बीज दुदा बिलकुर अच्छा अब जहां आप है 10 years you have spent and a lot of love you have got बड़ी सारी फिल्में आपकी जो बहुत पसंद भी की जाती है तो अभी what you feel कि कहां तक I have arrived? Oh no yaar, नहीं नहीं, I think experience बहुत रहा है दस सालों है but content-wise, performance-wise, stories-wise I think I am equally hungry to do better and to do different kind of roles कुछ ऐसा दे, मैं assess करता हूँ किसी फिल्म की success को जो की सालों साल तक याद रहे क्योंकि जब आप हमारे कितने भी superstars उनकी भी किस्से देखें बच्चन साब के खुद जैसे अगनीपत थी उस जमाने में उस वक्त नहीं चली हो बड़क नीपत अगर आज देखते हैं हम तो यार बच्चन साब के सीज़ अगर कोई नाम बता दे अपना तो हम सीधे दू से ही निकलता है बिलकुल बिलकुल तो I think किसी भी content की जब वो longevity आप देखें कोई आपने Netflix पे picture देखी है अगर आपको अभी भी याद है कियार मैंने पांच साल पहले वो देखा था कितना अच्छा शॉट ता that is actual victory of any content तो मेरा लालच अभी भी बहुत है है कि ऐसी कोई film में हो जो यादगार हो जो प्यार अभी शेर्चा में मिला है मैं उसी प्यारा था है Kapoor and Sons and you know एक विलन films are I've been lucky to have such content तो अभी भी भी भूख नहीं मिटी है अब चूजी नहीं हो जादा मतब यू डू वेरी लेस थोड़ा चूजी हो गया इसी लालच के वज़े से चूजी हो शायद में मतब मुझे लगता है आप you don't do much कि आपको अगर 20 आते हैं तो आप उसमें से शायद एक को बहुत सोच के बिलकुल, बिलकुल कभी-कभी कभी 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 कि मेरे डिरेक्टर और प्रोडूसर्स मेरे को इस पर काफी वो कहते हैं कि भाई तू आप इतनी कहानिया सुनते हो और उसमें से आप गिनी-चुनी परसंटेज करते हो, बिलकुल पर इतिंग वो चूजीनेस इसी लालच से है कि कुछ अगर करें तो ऐसा यादगार करें कि वो मतलब लोग एक लेगसी हो आपकी 10 साल, 15 साल बाद, I should be happy and proud of that film पर इतिंग वो एक बुरा लालच नहीं है पैसे दो से कमाने का लालच नहीं है याद मैं जिस क्योंकि बंबभी जब मैं आया था ना तब मेरे जेब में बिलकुल पैसे नहीं थे मेरे मिडल क्लास आप ब्रिंगिंग से है फैमिली ने एक हद तक सपोर्ट किया जब आप बहुत ही डाय डेंजर में तो मुझे रगता है आज उससे काफी पर्जेंटेज ज़्यादा है लाइफ में तो बिलकुल आइटिंग ये नहीं कि मैं उसके लिए इतना I would say ambitious नहीं हूँ बट थोड़ा content quality first कोशिश करता हूँ पर देखते हैं आगे कोशिश बड़ी अच्छा रंग ला रही है एक चीज़ और शेर्शा के बाद जिंदगी कितनी बदली हमारे लिए तो after शेर्शा how life changed for you how things change for you नहीं बिलकुल जब आपको लोग एक ऐसी फिल्म में प्यार देते हैं कि यार आप start to finish एक किरदार से attach हो जाते हैं उनके scenes आपको याद रहते हैं या यहनों कोई रोता है picture key end में तो एक एक I think बहुत ही अच्छी एक compliment होता है एक actor के लिए जो मुझे भी एक confidence देता है मेरे creative calls because शेर्शा में मैं काफी हद तक involved था चाहे वो process हो विश्णु भरदन जी और Sandeep Sandeep जो मारे writer है उनके साथ writing process and then eventually shooting पे editing हो music हो तो जब आप creative calls लेते हैं और वो लोगों को पसंद आता है तो एक as a creative person वो आपको भी बहुत खुशी देता है तो I think वो एक perception बदला है जब एक suggestion आता है तो एक thought process है आ रहा है मेरे जिमाग में और लोगों का प्यार और में को और dedicate भी करता है कि यार dedicated भी रखता है कि you know you have to work equally if not more hard in every film to get that result तो वो शायद मुझे वो शायद और भी चूजी कर दे बड़ लेट सी Lastly मैं आपको नापके fan के बारे में बताना चाहूँँगा बड़ा छोटा बच्चा है अच्छा मेरी फ्रेंड है नयाब उनका बेटा बड़ा नयाब उसका बद्दे आपके बद्दे के दिन होता है उसका लाइफ में मिशन है मुझे सिधार्त मलोत्रा बनना है So every second day her mother calls me कि please tell Siddharth Malotra about my son and take wishes अहान उसका नाम है कि अहान want to be like Siddharth Malotra उसने पता नी कौनसी आपकी फिल्में वो ये तो गाने चला के देखता रहता आपके आपके वो छोटा जा है दोड़ा ही साल को आपके वोड़ा ही साल को आपके विश हम जी बिलकुल आहान को आप ये वीडियो क्लिपिंग भीज अगर वो हमें देख रहा है तो thank you Ayan and Ahan, yeah thank you Ahan for all the love and hopefully our paths meet through him and I can wish you good luck अब की बहुत सारी लड़कीों की भी विशेज हैं वो में बता दे ली बागा Thank you so much Siddhar for giving us lovely content and keep giving and hope Mission Majnun वही जादू चलाए जो आपकी पिछली फिल्मे जो है चला रहे है और इस बार भी हम जो है emotional भी हो रोएं भी और कुछ फील करें फिल्म जब आपको कुछ फील करवा देती है न विल्कुल तो अब शेर्शा ने मुझे जो फील करवाया वो मेरे साथ आज तक है I carry that thing with me तो वो मुझे मतलब एक क्योंकि कुछ-कुछ फिल्म में आपके साथ रह जाती है जी बलकुल पसी फिल्म में हम देखते हैं कुछ भूल जाते हैं बद कुछ लंबे टाइम तक रहती हैं तो I think ये भी ऐसी रहे है Thank you, thank you so much Thank you, cheers